खबर की तरफ, लॉकडाउन में हुआ अकेलेपन का एहसास तो एक शख्स ने कुंवारा रहने का इरादा छोड़ 66 साल की उम्र में कर ली शादी। इन दिनों मीडिया में महाराष्ट्र की एक शादी को लेकर काफ़ी चर्चा हो रही है। महाराष्ट्र के एक सोशल वर्कर और जर्नलिस्ट माधव पाटिल ने उम्र के 66वें साल में अपनी पहली शादी कर ली। इतने साल कुंवारे रहने की वजह जब उनसे पूछी गई तो उन्होंने बताया कि 1984 में उनकी शादी तय हुई थी, पर किसी वजह से शादी नहीं हो सकी, जिसके बाद उन्होंने ज़िंदगी भर कुंवारे रहने का इरादा कर लिया। पर लॉकडाउन के दौरान उन्हें ज़िंदगी में अकेलेपन का एहसास होने लगा और परेशान रहने लगे, जिसके बाद उन्होंने अपनी बाकी ज़िंदगी के लिए साथी चुनने का फैसला कर लिया। उनकी शादी एक 45 साल तलाकशुदा औरत के साथ हुई, जो अपने भाई की अचानक कोरोना वायरस की वजह से मौत के बाद अकेली और बेसहारा थी। ये शादी इसलिए भी अहम है क्योंकि दो बेसहारा लोगों को एक दूसरे का सहारा मिल गया। इस खबर को बताने का मकसद ये है कि आज हमारे समाज में कई लोग ज़्यादा उम्र और तलाक या बीवी या शौहर की मौत के बाद दूसरी शादी करने में शर्म महसूस करते हैं। मोहतरम नाज़रीन, याद रहे कि इस्लाम में गलत तरीके से अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने को ज़िना कहते हैं और ज़िना बहुत बड़ा गुनाह है, इसकी सज़ा बहुत बड़ी है। शादी के और भी कई फ़ायदे हैं, जिस तरह इस खबर से हमें मालूम हुआ। तो अगर समाज में ऐसा कोई होगा तो उसे सहारा दें। समाज के दूसरे लोगों को भी इस तरह की शादियों में शर्म नहीं महसूस करनी चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से लोग बहुत बड़े गुनाह से बच सकते हैं और समाज एक बेहतर समाज की तरफ गामज़न हो सकता है। मोहतरम नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी अगले एपिसोड में नए ख़बरों और नए तज्ज़ियों के साथ। दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।